वैश्विक महमारी कुरोना वाइरस संक्रमन की दूसरी लहर बेहद ही भयावक हो गई है लगातार चार दिन में 2000 से उपर नए संक्रमित मिलने से सभी के हाथ पॉँख फुल गए है सीम योगी आदेतिनात खुद भी मैदान में उतर पड़े है जबकि मंत्रियों को जीलों में भेजा जा रहा है हजार से अधिक डॉक्टर और मेटिकल स्टाब भी संक्रमित है उतर प्रदेश में बिते 24 घंटे में कुरोना वाइरस संक्रमन के रिकॉर्ड 12,787 नए मामले साम 12,787 नए केस आए जबकि हॉस्पिटल से डिस्चार्ज होने वालों की संख्या सिर्फ 2,207 ही है सुबे की राजधानी लखनव में नए संक्रमितों के मामले में शिर्श स्थान बढ़करार रखा है लखनव में 24,069 केस मिले है जबकि 23 लोगों ने दम तोड़ दिया है लखनव में अब 16,990 एक्टिव केस है लखनव के बाद प्रियागराज में 1460 नए केस है यहां दो लोगों की मौत हो गई है यहां पर 6,902 एक्टिव केस है वहीं बनारस में 983 वहीं कानपूर नगर में 706 केस देखने को मिले है कानपूर में 6 लोगों की मौत भी हो चुकी बीते 24 घंटे में 2.12 लाख लोगों का कुरोना टेस्ट किया गया है। ये अब तक की सरवाधिक कुरोना जाच है। आपको बता दे कि दो दिन पहले 2.4 लाख का टेस्ट किया गया था। पुर्वे विधायक अदित्य पांडे जहानाबाद के पुर्वे चेर्मेन अनवारूल हक को पार्टी विरोधी गतिविद्यों में सनलिप्थ होने के कारण निश्कासित कर दिया गया। कहा कि कई बार चेतावनी के बाद ये लोग धंडा बैनर के साथ बागी दावेदारू का चुनाव प्रचार कर रहे थे। जिला पंचाय सदस्य पद पर बसपा संगठन ने अभी तक 46 में 12 सीटों पर प्रत्याशी चुनाव मैदान में उतारे हैं। वहीं सूची जारी होते ही विवाद शुरू हो गया और जहानाबाद छेतर के कई पदाधिकारियों ने विरो की कारिश्यली की जाच कराई। पता चला कि ये लोग पार्टी सूची से इतर अपने प्रत्याशी मैदान में उतार कर पार्टी के जंडे बैनर का प्रयोग कर रहे है। इसके साथ अशोग गौतम ने ये भी कहा कि राश्ट्रिय अध्यक्ष मायवती की निर्देश पर ये कमर कसली है। 15 अप्रिल को पहले चरण में 18 जिलो में मतदान होगा। इसके बाद 19 को दूसरे चरण के मतदान में 20 जिलो के लोग अपने अधिकार का प्रयोग करेंगे। दूसरे चरण के चुनाओं के लिए भी बड़ी संख्या में प्रत्याशियों ने अपने अपने ना 15,874 प्रत्याशी जबकि प्रधान के लिए 14,897 पद के लिए 99,404 प्रत्याशी मैदान में हैं। 30 तरिये पंचाय चुनाओं के दूसरे चरण का नामानकन शुक्रवार को पुरा हो गया। अब जिनको अपना नामानकन पत्र वापस लेना हैं वो लोग रविवार को SDM कार प्रापना पत्र देंगे। आपको बता दे कि दुसरे चरण में 19 अप्रिल को मुझफर नगर, बागपद, गौतम बुधनगर, बिजनौर, अम्रोहा, बदायू, एटा, मैनपूरी, कन्नोज, इटावा, ललितपूर, चित्रकुट, प्रतावगड, लखनव, लखिमपूर खिडी, सुल्तानपूर, गोंडा, महराजगंज, बनारस और आजमगड जिलों में मतदान होगा।